Ministry of Road Transport and Highway नेतिन गड़करी जी ने कुछ दिन पहले ही यहाँ पर शुक्रवार को कहा था कि उनका मंतरा ले तो अब दली से जैपूर तक Electric Highway की निर्माण के लिए ही एक विदेशी कंपनी से अभी फिलाल बातचीत में लगे हुए है यह लोग वेल केंद्रिय मंतरी जी ने यहाँ पर यह कहा है कि दली से जैपूर तक का यह जो सेक्शन हम Electrify करना चाते है एक Electric Lane बनाना चाते है यह उनका एक काफी बड़ा सपना है यह अभी फिलाल तो प्रस्तावित प्रयोजना है और इसके लिए अब एक यह लोग विदेशी कंपनी से भी बज़ित कर रहे है स्वेडेन की यह कंपनी है हाली में जब वो डेली मोबै एक्स्प्रेस वेग का प्रोग्रेस का रिव्यू कर रहेते राजिस्तान में उन्होंने तब कहा था कि बसे और जो ट्रक्स यहाँ पर दोड़ेंगी वो भी एलेक्ट्रिसिटी से अगर हम देली मोबै एक्स्प्रेस वेग में एलेक्ट्रिफाय ला दे सो सेंट्रल गवर्मेंट यहाँ पर आसानी से हजार से पंदरा सो क्रोर रुपीस एवरी मन्थ तोल्ड रेवेन्यू जनरेट कर सकती है वेल इस एक्स्प्रेस वेग की शिरुवात यह लोग तो कह रह आएंगे डेली जैपूर यह एक 200 किलोमेटर लॉंग सेक्शन होगा या फिर यूख एलो की एक न्यू लेन ही होगा इस डेली मोंबै एक्स्प्रेस वे में यह पूरी तरह से कंप्लीटल एलेक्ट्रिफाय होगा और यहाँ पर एलेक्ट्रिफ वेइकल्स को परमिशन दे द सब्सक्राइब करते हैं उसको किस तरह से यह टेक्नोलोजी टैकल करती है वैल अब मैं आपको इस बेनिफिट्स के बारे में बताता हूँ कि एक बार यह एई हाईवे बन जाने के बाद इसके कितने तमामों सारे बेनिफिट्स होंगे सबसे पहला और सबसे बड़ा अगर transportation cost कम हो जाती है so definitely यहाँ पर जो समान है उसके भी cost थोड़ी cheaper हो जाएगी यह पूरी तरह से एक काफी eco-friendly solution है भारत इससे अपने तमामों अर्बों घर्बों रुपए बचा सकता है और of course यहाँ पर petrol डीजल से तो काफी जादा कम भी है काफी जादा सस्ता भी है और efficient भी है environment को भी यहाँ पर कोई हाम नहीं हो रहा है इससे भारत का भी जो सपना है कि net zero carbon emitter बनना है इसमें भी काफी जादा मदद मिलेगी इसके बारे में आपकी कह रहा है जरूर से comment कीज़ेगा